नरहो न निरास करो मन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रह कर निज नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, तम जो जिसमें यह ब्यर्थ नहो, कुछ तो उप्युक्त करो तन को, नरहो न निरास करो मन को, संभलो कि स्योग न जाय चला, कब ब्यर्थ हुआ सदुपाय भला, समझो जग को न निरास अपना, पथ आप प्रसस्त करो अपना, अखिलेश्वर है अवलंबन को, न रहो न निरास करो मन को जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहां, पिर जा सकता वह सत्व कहां तुम स्वत्त सुधारस पान करो, उठके अमरत्व विधान करो दवरूप रहो भावकानन को, न रहो न निरास करो मन को निजगो रावका नित ज्ञान रहे, अंभी कुछ है यह ध्यान रहे सब जाय अभी पर मान रहे, मर्लोत्तर गुंजित गान रहे इन पंक्तियों से कभी समझाना चाहते हैं कि कैसे हम अपने आपको स्टेल्फ मोटिवेटिड कर सकते हैं जैसे पहले पंक्ती में उन्होंने समझाया कि कुछ है हमें करना चाहिए जिससे हमारी जग में नाम हो। दूसरे पंक्ती में कभी ये समझाने के कोसिस करते हैं। एसे अपने आपको समझालो और और आपको ऐसे आगे बढ़ाओ और अपना पत खुद ही प्रसेश्ट करो लबकुरी बनाओं। अगे के पंक्तियों में कभी समझाते हैं, कि सब्छत्व उम्हें यहीं पे मिल सकता है। उसका इस्तमाल करो और अपने काम को, अपने सपनों को वो अकार दो. आगे के पंके में अभी ये समझाते हैं, कि ये जग एक दिन छूटी जाना है, अग किसी को, इस जग से जाना ही है, तो यहां पर अमर होके तो आया नहीं है, जैसे कोई अस्वतामा तो है नहीं यहां पर, कि जो आज इवन रहेगा, जब तक प्रिथी रहेगी, तब तक रहेगा, ऐसा तो कोई है नहीं, तो सबको एक दिन एक दिन जाना ही है, कुछ ऐसा काम करो, जिससे आपका जग में नाम, आपकी जाने के पाद भी लोग आपको याद करें, तरने वाद दोस्तों, थैंक यू सो मच, करनी टामाएब है लोग अवेर को पिक को एफ़सदी एम, वाल गाद करोको आपका जालंभ, नाम करेंवेरो कोईब आपको ओना कि तो स्यासूनी हम समें आपको नहीं, तो सबकितों जालंगोर यखको।